है। और <clears throat> एथिक्स मतलब एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर mains में चाहो जितने मार्क्स ला सकते हो आप, ठीक है, कितने भी मार्क्स उसमें स्कोर किए जा सकते हैं, बिना पढ़े भी ये सब्जेक्ट जो है वो ये किया जा सकता है, क्योंकि ये सब्जेक्ट है बोल वचन का। इसके अंदर क्या करने हैं, बोल वचन करने हैं, इसके अंदर जो है बड़े बड़े बातें बोलनी है। तो मुख्य मुख्य शब्द या बड़े बड़े ऐसे जो है वो बड़े बड़े शब्द या, याद कर लो, मूल्य, अभिवृत्ति, वस्तुनिष्ठता, ईमानदारी, सत्यनिष्ठा, कर्तव्य निष्ठा, बस ऐसे भारी भारी शब्द याद करो तो अगले व्यक्ति को लगेगा बहुत नैतिक आदमी है, महात्मा गांधी खुद वापस पुनर्जीवित हो चुके हैं। तो <clears throat> एथिक्स में नंबर कैसे लाए जाते हैं? एथिक्स में नंबर लाने के तीन अप्रोचेज हैं। एथिक्स में अच्छे मार्क्स जो है वो कब आते हैं, आंसर जब लिखते हैं। तो देखो एथिक्स में वैसे दो प्रकार के क्वेश्चंस को अगर डिवाइड करें ना तो दो प्रकार के क्वेश्चंस हुआ करते हैं। एक तो क्वेश्चंस होते हैं जो कि थोड़े टेक्निकल होते हैं। टेक्निकल क्वेश्चंस का मतलब है कि उनको आंसर देने के लिए आपको पहले से नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। जैसे अगर आपको किसी पर्टिकुलर थिंकर के बारे में पूछ लिया, जैसे मान लीजिए पूछ लिया जाए कि महात्मा गांधी के अनुसार सत्य क्या है, what is truth according to Mahatma Gandhi, तो महात्मा गांधी के अनुसार सत्य क्या है, तो आपको पता होना चाहिए महात्मा गांधी ने सत्य को क्या कहा है। बाकी सामान्य रूप में अपन तो जानते हैं सत्य क्या है, लेकिन महात्मा गांधी को क्या पता था, तो वो पढ़ने के लिए महात्मा गांधी पढ़े हो तभी बता सकते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कैसे हो गए, टेक्निकल हो गए। या फिर किसी और वेस्टर्न थिंकर के बारे में पूछा पूछ लिया जाए कि प्लेटो के अनुसार न्याय क्या है, what is justice according to Plato, ठीक है। या फिर <clears throat> सद्गुण क्या होते हैं, वर्च्यूज क्या होते हैं, सुकरात ने वर्च्यूज के बारे में क्या कहा है, तब इसके लिए सुकरात पढ़ाओ तभी बता सकते हैं सुकरात ने क्या कहा है, नहीं तो नहीं बता सकते। तो ये क्वेश्चन कैसा हो गया, थोड़ा टेक्निकल मामला जो है वो हो गया। लेकिन कुछ कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं तो इनको तो पढ़ने के लिए अपन को वो जो <clears throat> तकनीकी ज्ञान अपने पास में होना चाहिए। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो होते हैं जेनरिक, जो सामान्य होते हैं। जेनरिक मतलब उसको तुमने नहीं भी पढ़ा हो ना तो भी तुम उसको अप्रोच कर सकते हो कि भाई प्रशासन के अंदर वर्तमान में क्या समस्याएं देखी जाती है। तो अब इसके लिए कोई पहले से पढ़ने की जरूरत नहीं, आदमी ऐसे सोचेगा प्रशासन में क्या समस्याएं देखी है पढ़ने, अभी क्या देखते हैं समस्या क्या है प्रशासन में, भ्रष्टाचार जो है बहुत बड़ी मात्रा में हो रहा है और भाई भतीजावाद जो है बहुत बड़ी मात्रा में होता है, प्रशासन में राजनीतिक हस्तक्षेप बहुत ज्यादा मात्रा में होता है, प्रशासनिक अधिकारियों का राजनीतिक झुकाव जो है वो उनका राजनीतिकरण हो रहा है, उनका सांप्रदायिकरण हो रहा है, उनके अंदर जातिवाद जो है वो बढ़ रहा है, ठीक है। इस तरीके की चीजें जो अपन को देखने को दिख रही है, इसके लिए कोई पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये तो अगर व्यक्ति सामान्य अपना कॉमन सेंस लगाए तो कॉमन सेंस से भी इनको जो है पूरा किया जा सकता है। महापुरुषों से आपको क्या सीख मिलती है, तो महापुरुषों से क्या सीख मिलती है, दुनिया में खूब सारे महापुरुष हैं, उनसे क्या क्या सीख मिली, तो अलग अलग महापुरुष और उनसे जो सीख लेनी है वो सीख जो है वो अलग अलग व्यक्ति अलग अलग तरीके से ले सकता है। इसके लिए कोई जरूरी नहीं है कि आपने दुनिया के सारे महापुरुष पढ़े हों, तो थोड़े बहुत जहां से जो याद आए उनसे भी आप आंसर जो है वो लिख सकते हो। तो एक बड़ा क्वेश्चन आया था, सौ शब्दों का क्वेश्चन आया और उसके अंदर ये पूछा कि भाई अलग अलग महापुरुषों से हमको क्या क्या सीख जो है वो मिलती है। तो अलग अलग महापुरुष याद करो कौन कौन से महापुरुष हैं और उनके जीवन से कुछ एक आधी एक आधी सीख जो है वो जो जो मिली वो अपनी तरफ से अपने शब्दों के अंदर उसको जो है वो रखा जा सकता है। अतिवाद, एक्सट्रीमिज्म जो है वो समाज के लिए घातक है।
अतिवाद समाज के लिए घातक है। अब ये अतिवाद क्या होता है? मैं किसी एक विचारधारा या किसी एक विचार के मतलब बिल्कुल कट्टरता। अब कट्टरता जो है वो समाज के लिए घातक है है कि नहीं है? है, मानते हो? तो अब इसको बताने के लिए आपको कोई टेक्निकल किसी एक थिंकर को पढ़कर आंसर देने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपकी खुद की समझ से भी आप आंसर जो है वो दे सकते हो। कोई आदमी हो जिसने पहले कुछ एथिक्स पढ़ी नहीं और उसको ये क्वेश्चन दे दिया जाए कि भाई अतिवाद जो है वो समाज के लिए घातक है तो वो बता देगा कि हाँ घातक है, क्यों है? तो उसको कुछ कारण बताएगा कि अतिवाद होता है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा एक विचार के पक्ष में आ जाता है, सहिष्णुता उसमें कम हो जाती है। दूसरा अगर कोई व्यक्ति दूसरी कोई बात बोल दे तो उसको स्वीकार्य नहीं होता। और समाज के अंदर अलग अलग देखा जाए, इसी से दंगे होते हैं, इसी से अपन ने देखा कि भाई पहले भी जो <clears throat> सामाजिक अनरेस्ट है, सोशल जो अनरेस्ट होता है वो इसी के कारण हुआ करता है। लोग फिर सामंजस्य से एक साथ नहीं रह पाएँगे। अगर बहुत ज़्यादा कट्टरवाद हो गया तो उनके आपस में संबंधों में जो है वो खटास आ जाएगी और व्यक्ति खुद भी अपने विचारों का गुलाम हो जाएगा कि उसने दिमाग की खिड़की बंद कर ली है और वो एक ही विचार को लेकर बैठ गया है, रूढ़ी बन गई है, रूढ़िवादिता हो गई है उसके कारण, और वो दूसरे किसी विचार को सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। तो इससे समाज को क्या होता है? नुकसान होगा। समाज को भी नुकसान होगा और उस व्यक्ति को भी नुकसान होगा। तो व्यक्ति के दृष्टिकोण से भी सही नहीं है और सामाजिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो भी सही नहीं है। अब इसके लिए कोई टेक्निकल एजुकेशन की ज़रूरत नहीं है। कोई सुकरात पढ़ाओ तुमने या कोई ऐसा कोई बड़ा कोई थिंकर पढ़ाओ, इसकी कोई ज़रूरत नहीं। ये कैसे आएगा? ये आंसर कहाँ से आएँगे? ये अपने मन से आएँगे। अब मन से इसका मतलब थोड़ी विचारशीलता हमारे अंदर हो और हमारे पास में थोड़े ऐसे अच्छे अच्छे शब्द हों जिनके कारण, जिनसे हम इन क्वेश्चंस को टैकल कर सकें। तो क्वेश्चंस कितने प्रकार के आते हैं एथिक्स में? दो प्रकार के होते हैं। एक तो कैसे हैं? जेनरिक क्वेश्चंस और दूसरे क्वेश्चन कौन से होते हैं? टेक्निकल होते हैं। टेक्निकल क्वेश्चन के लिए तो टेक्निकल नॉलेज चाहिए और जेनरिक क्वेश्चन है उनके लिए बोल वचन चाहिए। उनके लिए जो है आपको अच्छा बोल वचन आप कर सको। अच्छे बोल वचन करने के लिए क्या चाहिए होता है? इसके लिए चाहिए होती है अच्छी वोकेबलरी। आपके पास में क्या होनी चाहिए? एक अच्छी वोकेबलरी होनी चाहिए। शब्दों का एक अच्छा जाल आप बुन सको। वैसे तो देखो सबके अंदर ही है ये तो, जितने एग्ज़ाम है, जितने पेपर है, सब पेपर के अंदर ही ऐसा होता है कि आपके पास अच्छी वोकेबलरी है तो आप अच्छे मार्क्स उसमें स्कोर कर सकते हो। हर सब्जेक्ट के कुछ ना कुछ कीवर्ड्स होते हैं और वो कीवर्ड्स अगर आपने अपनी किसी डिक्शनरी में या फिर आप अपना खुद की एक अलग से बना लो कुछ कॉपी और उसमें वो लिख लिए तो हर क्वेश्चन के अंदर हम उसको जो है लगातार यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे एथिक्स के अंदर भी ऐसे कई सारे भारी भारी शब्द हैं, उन भारी भारी शब्दों को घुमा फिरा कर वही लाना है, कि वही कर्तव्य पर लेकर आना है, और वही अधिकारों के दुरुपयोग को रोकना है, वही ईमानदारी लेके आनी है, सत्यनिष्ठा लेके आनी है, वस्तुनिष्ठा से निष्पक्षता होते हुए जवाबदेहिता करते हुए <clears throat> नैतिकता की स्थापना कर देनी है, ठीक है, सत्य अहिंसा और सामाजिक सौहार्द की बातें कर लेनी है। अब ये ऐसे भारी भारी कुछ शब्द हैं और उन भारी भारी शब्दों को आपने अपने वोकेबलरी में लिख रखा है। और जब भी अपन को जेनरिक आंसर देने होते हैं, जेनरिक क्वेश्चन है, तो उनके आंसर लगभग एक जैसे ही होते हैं, कोई ज्यादा अंतर तो होता नहीं है। तो वही शब्द उठाओ और उनको टिका दो, और उन शब्दों को जैसे टिकाओगे तो आपको लगेगा कि हाँ कुछ खतरनाक सा कर दिया। पढ़ने वाला भी जो ऐसा देगा कि अरे यार इतने भारी भारी शब्द यूज कर रहा है, कोई बहुत महान ही आदमी है, उसको पता नहीं अगला रट के बैठा है।
तो ऐसा शब्दों के आपके पास अच्छे शब्द होने चाहिए, और अच्छे शब्दों के लिए अलग से क्या बनानी पड़ेगी, वोकेबलरी। तो अच्छी वोकेबलरी जो है वो तैयार करो, उसका प्रयोग जो उसमें किया जा सकता है। तो सबसे पहला तो अच्छी वोकेबलरी हो। एथिक्स में नंबर लाने के लिए सबसे पहले क्या चाहिए, अच्छी वोकेबलरी, शब्दावली अच्छी होनी चाहिए। दूसरा, दूसरा होना चाहिए अपने पास में कोटेशंस। दूसरी क्या चीज हो, कोटेशंस होनी चाहिए। क्योंकि एक तो देखो बात अपन ने कही है, बात तो सब नॉर्मल सी है, ऐसी कोई खास बातें है नहीं। एक तो अपन कहें और एक वही बात किसी महापुरुष के मुंह से निकलवाई है तो ज्यादा वैल्यू किसका है, महापुरुष का। तो कहेंगे साहब वो महापुरुष ने बोला है कि सत्य जो है वो मेरे जीवन का उद्देश्य है। एक तो मैं कह दूं सत्य मेरे जीवन का उद्देश्य, तो होगा तुम्हारे जीवन का उद्देश्य। एक महात्मा गांधी ने कहा है कि सत्य मेरे जीवन, अरे यार क्या बात की बात, अरे वाह वाह महात्मा गांधी वाह, क्या बात कर दी आपने। अरे अभी हम कह रहे थे तो, तो कोई बात ही नहीं थी। अरे उनका फोटो नोट पर है, इसलिए उनकी वैल्यू ज्यादा है, ठीक है। तो इसलिए एथिक्स के अंदर दूसरे अपने पास में क्या होने चाहिए, कोटेशंस होने चाहिए। तो कोटेशंस अगर आपके पास में अच्छे हैं तो <clears throat> उन कोटेशंस का आप प्रयोग कर सकते हो। और तीसरी फिर थोड़ी बहुत टेक्निकल नॉलेज, अगर थोड़े बहुत थिंकर्स विंकर्स अगर आपको पता है तो बीच बीच में थिंकर्स का तड़का और लगा दो तो आंसर जो है वो श्रेष्ठ से सर्वश्रेष्ठ हो जाएगा। तो श्रेष्ठ से सर्वश्रेष्ठ कैसे बनाए उसको, तड़का लगाना है। किसका तड़का लगाना है, कोई बीच में थोड़े थोड़े थिंकर डाल दो, बीच में थोड़े थोड़े कोटेशन डाल दो, बीच में थोड़े थोड़े अच्छे अच्छे शब्द ले आओ, और अच्छे अच्छे शब्द लाकर जो है वो आंसर अच्छा हो जाता है। तो इस तरीके से एथिक्स को अपन को डील करना है, ठीक है। और किस दृष्टिकोण से पढ़ना है इसको, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही पढ़ना है, ठीक है। जिंदगी को अफेक्ट नहीं करवा देना एथिक्स से। एथिक्स पढ़ ली तुम कहो यार ये क्या है, तो ऐसा कुछ नहीं है। कोई भी थिंकर जो है उसकी बात पूर्ण रूप से सत्य नहीं है, ऐसे दिल में लेके मत बैठ जाना। कई ऐसे थिंकर आएंगे जब जैसे तुमने अगर पढ़ाई होगा <clears throat> जैसे भारतीय दर्शन के अंदर जो है शंकराचार्य, अब शंकराचार्य क्या कहते हैं, शंकराचार्य कहते हैं ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या। ब्रह्म सत्य है और जगत मिथ्या है। ब्रह्म तो सत्य है और जगत मिथ्या। इस जगत में जो कुछ है वो सब ब्रह्म है। अहम ब्रह्मास्मि, मैं ब्रह्म हूं। तत्वमसि, तुम भी ब्रह्म हो, मैं भी ब्रह्म हूं, तुम भी ब्रह्म हो, ये भी ब्रह्म है, वो भी ब्रह्म है, सब ब्रह्म है। अब अपने इसको मानने लग जाए, घर जाओ तुम अहम ब्रह्मास्मि, घर के कहेंगे तेरे पढ़ने भेजा था, ये क्या हो गया है तू। तो इसलिए इन बातों को जो है ज्यादा सीरियसली लेने की नहीं है। जैसा जो <clears throat> Mahatma Gandhi ने एक बात कही भी थी, महात्मा गांधी कहते हैं कि भाई अनावश्यक दार्शनिक उलझनों से व्यक्ति को बचना चाहिए, अननेसेसरी फिलोसॉफिकल कंफ्यूजन नहीं। किससे जीवन जियो, सामान्य सूझबूझ से। अहम ब्रह्म, अब ये अपन को ये कुर्सी ब्रह्म नहीं दिख रही तो नहीं दिख रही भाई, हमको तो अभी कुर्सी दिखती है। अब जिस दिन ब्रह्म दिखेगी तब की तब जानेंगे। अभी तो अपन को क्या दिखती है, कुर्सी दिखती है, तो अपन तो इसको अभी बोलेंगे कुर्सी ही बोलेंगे, और उसी तरीके से जो है जीवन में भी लेंगे, ठीक है। तो ज्यादा उसको ऐसा जीवन में बहुत ज्यादा भावुक होकर को बहुत ज्यादा ही ले ले तो ये भी ऐसा नहीं करना है। एथिक्स की चीजों को जो है उसमें नहीं रखना। आप लोगों को किस पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है इसको, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है, क्योंकि एथिक्स में ऐसी कई सारी चीजें आएगी जो तुम्हारे थॉट्स जो है उसको थोड़ा हिला देगी, कि जो तुमने पहले से सोच रखा है उसके बिल्कुल विपरीत तरीके की बातें जो है वो हो सकती है, हो सकती है तो दिमाग को थोड़ा यूं होता है इसके अंदर कि कुछ बातें तो ऊपर से निकल जाती है, वो तो बहुत बढ़िया है, लेकिन कुछ बातें यहाँ अटक जाती है, वो फिर दिक्कत करती है। <clears throat> तो एथिक्स पढ़ना अपन को किस पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। हालांकि अपन इतने समझदार हैं, इतने मैच्योर हैं, इसलिए अगर अपन उसको सामान्य जीवन में भी लागू करके देखेंगे तो भी अपन मान लेंगे कि हाँ अलग अलग बात अलग अलग जगहों पर इस, इस तरीके से लागू होती है और उसका फिर अपन एग्जाम में किस तरीके से यूज कर सकते हैं। अब देखो <clears throat> ethics जो है वो क्यों आवश्यकता है, क्यों पढ़े एथिक्स। चलो एग्जाम वाली तो हो गई बात, अब